हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Rita's Tadka चैनल में। और आज हम बनाएंगे बहुत ही इजी और टेस्टी हरी मिर्च फ्राई। ये आपके खाने के स्वाद को दस गुना बढ़ा देगा। जो हम डेली रूटीन में खाना खाते हैं उसके साथ आप ये हरी मिर्च फ्राई बना के साथ में रखिए तो आपके खाने का स्वाद ही बदल जाएगा। और आप इसको कहीं भी सफ़र में भी ले जा सकते हैं, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती है। और इसे कितने टाइम तक स्टोर करना है ये मैं आपको आगे वीडियो में बताऊंगी। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए यहाँ पे हमें चाहिए हरी मिर्च। तो मैंने यहाँ पे बीस से पच्चीस हरी मिर्च ली है, जिसको अच्छे से धो लिया है और साफ़ कपड़े से साफ़ कर लिया है। इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। और इसी के साथ यहाँ पे हमें चाहिए कच्ची अमिया। तो ये छोटी वाली है, ज़्यादा बड़ी हमें नहीं चाहिए। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, हरी मिर्च को काटेंगे। तो इस तरीके से हमें हरी मिर्च को काटना है। जो इसकी डंठल है उसको आपको फेंकना नहीं है, उसे भी हम यूज़ करेंगे। तो इसी तरीके से बाकी सारी हरी मिर्च काट के हम रेडी कर लेते हैं। बहुत ही झटपट बन जाती है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है क्योंकि ये चटपटी होती है। और इसे आप स्टोर भी कर सकते हैं, जब भी आपका मन करे तो आप इसे अपने खाने के साथ सर्व कर सकते हैं। तो ये देखिए इस तरीके से सारी हरी मिर्च हम पहले काट लेते हैं। और आपको जो हरी मिर्च लेनी है वो उसी तरीके की लेनी है, थोड़ी सी लंबी और थोड़ी सी मोटी। ये क्या है, ये थोड़ी सी कम तीखी होती है और खाने में भी बहुत टेस्टी लगती है। अब ये जो हमने अमिया ली थी इसको भी हम छील लेते हैं। अगर आपने इस तरीके से हरी मिर्च फ्राई बनाई है तो मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट लिख के ज़रूर बताइएगा कौन-कौन इस तरीके से हरी मिर्च फ्राई बनाता है। और अगर आपने कभी भी इसको ट्राई नहीं किया है तो एक बार आप इस तरीके से हरी मिर्च को फ्राई कीजिए, आपको ये बहुत पसंद आएगी। तो बस अमिया को छीलने के बाद अब हम इसे छोटे-छोटे पीसेस में कट करेंगे। ध्यान रखें हमें ये अमिया बहुत बड़े-बड़े पीसेस में कट नहीं करनी है, नहीं तो ये जल्दी से नहीं सॉफ्ट होगी, मतलब गलेगी नहीं। तो इस तरीके से पतला पतला लंबा लंबा इसको काट लेंगे। इसलिए आपको बहुत ही छोटी सी अमिया लेनी है और जो इसका बीच की जो गुठली है उसको हम निकाल देंगे। तो ये देखिए दोनों चीज़ को काट के हमने रेडी कर लिया है। अब चलते हैं इन्हें फ्राई करने के लिए। तो इन्हें फ्राई करने के लिए सबसे पहले पैन में हम डालेंगे ऑयल। तो तीन से चार बड़े चम्मच हम इसमें ऑयल डालेंगे। और जैसे आप देखेंगे ऑयल हल्का सा गर्म हो गया है, इसमें हम दो पिंच हींग डालेंगे और साथ ही में इसमें डालेंगे एक चौथाई चम्मच कलौंजी। तो कलौंजी पूरी तरीके से ऑप्शनल है, अगर आपको इसका टेस्ट पसंद नहीं है तो आप ना डालें, लेकिन मैं इसमें थोड़ी सी कलौंजी डालूंगी। और जैसे ही कलौंजी हल्की सी भुन जाएगी हम इसमें डाल देंगे अमिया। तो ध्यान रखें यहाँ पे गैस की फ्लेम को आपको लो टू मीडियम रखना है और बस कुछ सेकंड के लिए हमें इस अमिया को ऑयल में हल्का सा फ्राई कर लेना है। और बस जैसे ये हल्की सी फ्राई हो जाएंगी हम इसमें डाल देंगे ये हरी मिर्च। बस यहाँ पे आपको गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो टू मीडियम ही रखना है, मीडियम या हाई नहीं करना है। और बस इसे अमिया में अच्छे से मिक्स कर देंगे।
और अब हम इसे ढक के एक से दो मिनट तक पकाएंगे। तो बीच-बीच में इसको चलाते भी रहेंगे, लेकिन अभी हम इसे ढक देते हैं और फिर से हम इसे हटाएंगे और इस तरीके से चलाते रहेंगे जिससे कि ये जो हरी मिर्च और अमिया है नीचे की साइड से लगे ना। हमें इसे तब तक भूनना है जब तक कि ये जो अमिया है हल्की सी सॉफ्ट नहीं हो जाती। तो अभी हम फिर से इसे ढक देते हैं एक मिनट के लिए और एक मिनट के बाद फिर से हम इसे हटाएंगे और चेक कर लेंगे ये जो अमिया है वो हल्की सी सॉफ्ट हुई है या नहीं। अगर आपको लग रहा है कि हल्की सी हार्ड है तो आप आधा या एक मिनट के लिए और इसे ढक के पका सकते हैं, लेकिन यहाँ पे आप देख सकते हैं ये हल्की सी सॉफ्ट हो गई है। अब यहाँ पे गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो कर देंगे और अब इसमें हम मसाले डालेंगे। आधा चम्मच हम इसमें डाल देंगे लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई चम्मच हम इसमें डाल देंगे हल्दी पाउडर, साथ ही में डाल देंगे इसमें धनिया पाउडर आधा छोटी चम्मच और थोड़ा सा हम इसमें डाल देंगे काला नमक आधा चम्मच के करीब और आधा चम्मच ही हम इसमें डालेंगे चाट मसाला। और साथ ही में हम इसमें डाल देंगे आधा बड़ा चम्मच भर के हम इसमें डालेंगे सौंफ पाउडर। तो इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है, आप इसे ज़रूर ऐड करें। और साथ में डाल देंगे बहुत ही थोड़ा सा नमक स्वाद अनुसार। तो ध्यान रखें हमने इसमें काला नमक भी ऐड करा है और चाट मसाला भी ऐड किया है, इसलिए नमक आप इसमें हिसाब से ही डालें। और अब सारे मसालों को इसमें अच्छे से मिक्स कर देंगे और फिर से हम इसे सिर्फ एक मिनट के लिए ढकेंगे। गैस की फ्लेम को आपको यहाँ पे बिल्कुल लो ही रखना है जिससे कि ये जो मसाले हैं वो नीचे की साइड से जले ना, और बीच-बीच में इसको चलाते भी रहेंगे। और ये लीजिए यहाँ पे ये जो मिर्च फ्राई है ये हमारी बनके रेडी है। मसाले इसमें अच्छे से मिक्स हो चुके हैं। अगर आपको और थोड़ी सी क्रिस्पी चाहिए तो आप इसे थोड़ी देर के लिए और फ्राई कर सकते हैं, लेकिन मैं इससे ज़्यादा इसे फ्राई नहीं करूँगी। अब बस गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और लास्ट में हम इसमें डाल देंगे आधा चम्मच विनेगर। अगर आपके पास विनेगर नहीं है तो आप इसमें लेमन जूस भी डाल सकते हैं। इससे क्या है, आप इसे स्टोर करेंगे तो ये ख़राब नहीं होगी। और बस इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे और ये लीजिए बहुत ही चटपटी मसालेदार ये हमारी मिर्च फ्राई बन के रेडी है। अब आप इसे अच्छे से ठंडा कर लें और ठंडा करने के बाद आप इसे किसी भी बर्तन में रख लें। फ्रिज में आप इसे एक से डेढ़ हफ्ते तक स्टोर करके रख सकते हैं, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी। तो एक बार आप इस तरीके से ये मिर्च फ्राई बनाइए, मुझे पूरी उम्मीद है आपको और आपकी पूरी फैमिली को इसका टेस्ट बहुत अच्छा लगेगा। तो आज की मेरी ये रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट लिखना बिल्कुल मत भूलिएगा। साथ ही में वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ। और चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो हम जल्दी ही मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।